हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे एक नए वीडियो में रूपे का जवाना है और सभी बैंकों को अपना रूपे क्रेडिट कार्ड आपके हाथों में थमाना है तो IDFC ने भी अपना इंस्टन डिश्टन रूपे क्रेडिट कार्ड लॉंच कर दिया है बट यह सभी बैंकों से अलग है क्योंकि आपके पास कोई भी कार्ड हो चाहे वह एबदी वाला क्यों नहों आपका अप्रूबल 100% मिलेगा तो आपको बस apply करने का process करना है जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कैसे apply करना है क्या-kya benefit है सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी तो चैनल पड़ना है तो चैनल को subscribe करें without further delay let's get into the details सबसे खास बात है 100% आपको अप्रूबल मिलेगा दूसरी खास बात आपके पास दो या तीन जितने भी कार्ड हो आप उन सभी कार्ड के अगेंस आप ये इंस्टन रूपे डेडिट कार्ड ले सकते हैं अगर आपके पास 2 है तो आप 4 ले सकते हैं, 3 है तो 6 ले सकते हैं और 1 है तो 2 ले करके अपने card की strength को बढ़ा सकते हैं लिमिट जो होगी इस card की वो आपके existing card के संग share करेगी तो दोनों card के limit सेम ही होगी आप इस card को किसी भी UPI application link करके और QR code scan करके आप पेग कर पाएंगे अगर आपके पास पहले से IDFC का कोई card नहीं है तो उसका भी apply करने का link मैं आपको description में दे दूँगा इवेन अगर जो आपका card approved नहीं भी होता है तो आप मातर 2000 रुपे की app दी बना करके आप ये card ले सकते हैं आपको सबसे पहले ये रुपे create card apply करने के लिए वीडियो के description में दिये के link पर click करना है जैसे ही आप उस link पर click करते हैं अगर आपके पास पहले से IDFC का app install हुआ तो उसको आपको वो उस पर redirect कर देगा मैं इस card के welcome benefits के बारे में बताता हूँ आपको मिलता है 100% cashback earn करने का मोगा इस card के activate होने के 15 दिन के अंदर आप 50-50 रुपे के चार ट्रांजेक्शन करते हैं तो इन चारों ट्रांजेक्शन पर आपको 100% cashback देखने को मिलेगा यानि आप पूरे कार्ड के एक्टिवेट होने के 15 दिन के अंदर 200 रुपय का ट्रांजेक्शन आप करते हैं तो आप 200 रुपय का ही cashback earn कर से तो अब मैं आपको इस कार्ड के reward system के बारे में बताता हूँ आप इस कार्ड से जब 2000 या उससे उपर यानि 2001 रुपय से जितने अधिकार ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको 3x reward point देखने को मिलता है अगर आप 2000 से नीचे का ट्रांजेक्शन करते हैं तो उस पर आपको 1x reward point देखने को मिलेगा यहां पर जो reward system है reward system calculate करने का process है वो different है जैसे कि आपके पास classic millennia या wow credit card है तो उसके 1500 रुपय स्पैंड करने पर आपको 3x reward point देखने को मिलेगा फिर आपके पास first select या first wealth है तो आपको 125 रुपय स्पैंड करने पर 3x reward point देखने को मिलेगा और आपका prime और wealth credit card पर 100 के spend पर आपको 3x reward point देखने को मिलेगा आप इस तरीके से अपने card के spend पर reward point अर्ण कर सकते हैं one reward point के value आपको 25 पैसा देखने को मिलेगा यहां पर हर card के लिए reward point के value से मिलेगी बस card के हिसाब से reward earn करने का value different है हम इस card के reward के earn करने के value की बात करें तो बहुत ही बेकार सिस्टम है इसके reward का क्यूंकि अगर जो हम बात करें अगर जो आप 2000 रुपए से नीचे का transaction कोई भी करते हैं तो उस पर आपको 1x reward point देखने को मिलता है यानि आप डेर सो रुपए 150 रुपी की जब आप करते हैं तो आपको मात्र 1 reward point मिलेगा जिसके वैल्यू 25 पैसा होगी लेकिन अगर हम इसी में किसी और बैंक के रुपए क्रेट की बात करें जैसे एक्सिस का कीवी क्रेट काड़ है तो उस पर आपको वन पर्सेंट का सब्सक्राइब देखने को मिलता है यानि आप सो रुपए के स्पेंट पर आपको एक रुपए का रिवाट सिस्टम देखने को मिलता है तो इसके हम रिवाट सिस्टम जो है इसका इस काड़ का बहुत ही खराब देखने को मिलता है वैसे हम इस काड़ की बात करें तो तक हमारे वीडियो को आपने लाइक नहीं किया तो एक छोटा सा लाइक देकर हमारे वीडियो बनाने के मैनत को सफल जरूर बनाए और अगर जो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन दबा लें ताकि इसी तरह की नए वेडियो में जब तक के लिए रादे रादे